Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin की लीडिंग लेडीज ayesha singh और aishwarya sharma, इन दोनों की बॉन्डिंग अक्सर सुर्खियों में रहती है। अक्सर ही दोनों की बॉन्डिंग पर सवाल उठाया जाता है और कहा जाता है कि ये दोनों सेट पर एक दूसरे से बात नहीं करते हैं। दोनों से ही इंटरव्यूज में एक दूसरे के बारे में पूछा गया और दोनों का रिस्पॉन्स काफ़ी सिंपल होता है। ऐश्वर्या और आयशा दोनों ने ही कहा कि वो दोनों एक साथ बहुत कम शूट करते हैं, तो दोनों एक साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं कर पाते हैं। साथ ही आज तक सेट से ऐसी कोई कंफर्म न्यूज़ सामने नहीं आ सकी जिससे ये कहा जा सके कि ये दोनों एक दूसरे के लिए ग्रजेस रखते हैं। लेकिन हाल ही में दोनों ने एक दूसरे को कर दिया है सोशल मीडिया पर अनफॉलो। वेल, अब दोनों में से किसने पहले किसको अनफॉलो किया ये कहना मुश्किल है, लेकिन अब कुछ फैंस आयशा को सपोर्ट कर रहे हैं, वहीं कुछ है जो aishwarya sharma को सपोर्ट कर रहे हैं। वहीं इसी बीच एक यूज़र ने लिखा कि मुझे तो लगता है कि दोनों ने एक दूसरे को 2021 में ही अनफॉलो कर दिया था। वहीं एक दूसरे यूज़र ने लिखा कि ये तो होना ही था, टॉक्सिसिटी साफ-साफ विजिबल था, लेकिन कोई इसे एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे। वहीं एक दूसरे यूज़र ने लिखा कि शो खत्म होने के बाद नील भट्ट और ayesha singh भी एक दूसरे को अनफॉलो कर देंगे। वेल, आपको क्या लगता है कि सोशल मीडिया पर एक दूसरे को अनफॉलो कर देने के पीछे रीज़न है कि दोनों के बीच में डिफरेंसेस बढ़ गए हैं, या फिर सोशल मीडिया पर चीज़ों को एग्जैजरेट करके दिखाया जा रहा है? आपका क्या कुछ कहना है इस पूरी अपडेट को लेकर? आप अपना ओपिनियन हमें कमेंट के जरिए ज़रूर बताइए और साथ ही टेलीविज़न से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।